हेलो स्टूडेंट, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम क्लास नाइन्थ की Worksheet no.11 को डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपने इस वीडियो को। तो आज के इस Worksheet में हम पढ़ेंगे पेरीमीटर और एरिया के बारे में, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं पेरीमीटर क्या होता है और एरिया क्या होता है। तो पेरीमीटर क्या होता है? Perimeter is the distance around a closed figure, ठीक है। अगर हमें कोई क्लोज्ड फिगर दे रखी है तो उसकी जो बाउंड्री होती है वो हमारा पेरीमीटर है। जैसे कि अगर मैं यहाँ एक स्क्वायर ड्रॉ करूँ, ठीक है, तो ये एक स्क्वायर है, इसकी जो बाहर की ये बाउंड्री है, ठीक है, इनका सम जो होगा वो हमारा क्या होगा, पेरीमीटर होगा। अब इसी तरीके से यहाँ एरिया क्या बोला गया है, area is the part of a plane और a region occupied by the closed figure. तो जो एरिया होता है इसके अंदर का जो ये पार्ट है ये हमारा इसका एरिया होगा, ठीक है। तो ये इसके बारे में आप एट्थ क्लास में ही पढ़ चुके हैं। तो आइए देखते हैं, यहाँ पर नीचे कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं उसको फिल करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन हमारा है, इसमें बोला है how much space does a black board occupy, ठीक है, तो ये हमारा एरिया होगा। अब ऐसे ही what is the length of the wire required to fence a rectangular flower bed, ठीक है, एक रेक्टेंगुलर फ्लावर बेड है, ठीक है, उसको फेंस करना है, बाउंड्री करनी है, ठीक है, तो इसमें हमारा क्या आएगा, इसमें आएगा हमारा पेरीमीटर, ठीक है, इसमें क्या निकालेंगे हम, पेरीमीटर। अब अगला है what distance would you cover by taking two round of a rectangular park, तो इसमें भी हमारा पेरीमीटर ही आएगा। और फोर्थ है how much plastic sheet do you need to cover a rectangular swimming pool, तो इसके अंदर हमारा एरिया आएगा, ठीक है, तो ये आपको पता लग गया है। अब देखते हैं रेक्टेंगल का एरिया क्या होता है। अब रेक्टेंगल है उसके अंदर लेंथ होती है और ब्रेथ होती है, ठीक है, तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल होता है हमारा लेंथ इंटू ब्रेथ, ठीक है। यहाँ पर जैसे एक रेक्टेंगुलर शेप दे रखी है, इसकी लेंथ हमारे पास 5 सेंटीमीटर है और ब्रेथ हमारे पास 3 सेंटीमीटर है, और इसका एरिया निकालना हो तो क्या होगा, 5 इंटू थ्री फिफ्टीन स्क्वायर सेंटीमीटर, मतलब कि इसके अंदर हमारे पास वन वन सेंटीमीटर के कितने स्क्वायर बनेंगे, टोटल 15 स्क्वायर बन रहे हैं, ठीक है, आप काउंट कर सकते हैं इसे। अब इसी तरीके से अगर मुझे इसका पेरीमीटर निकालना है तो क्या करेंगे हम, इसकी बाउंड्री को ऐड कर देंगे। तो इसका जो हमारा फॉर्मूला होता है रेक्टेंगल का पेरीमीटर का, वो होता है 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ होता है, ठीक है। तो इसमें अगर हम वैल्यू पुट करेंगे तो हमारे पास जो आएगा 16 सेंटीमीटर इसका पूरा पेरीमीटर हो जाएगा, ठीक है। 5 ऊपर है तो 5 नीचे होगा, तो कितना हो गया 5 5 10 और 3 ये रहा 13 और 3 इस साइड की बाउंड्री, तो ये हो गया हमारा 16 सेंटीमीटर। अब इसी तरीके से हम देखते हैं एरिया ऑफ स्क्वायर क्या होता है, ठीक है। स्क्वायर की हमारी सारी साइड इक्वल होती है, जैसे यहाँ पर ये स्क्वायर है, ये अगर 3 सेंटीमीटर तो ये भी 3 सेंटीमीटर होगा, ये वाली साइड भी 3 सेंटीमीटर और ये वाली साइड भी 3 सेंटीमीटर। तो इसका जो एरिया होता है होता है साइड इंटू साइड, मतलब 3 को 3 से मल्टीप्लाई करा तो हमारा क्या आएगा 9 सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसके अंदर हमारे पास 9 स्क्वायर बनेंगे 1 1 सेंटीमीटर के, ठीक है। अब इसी तरीके से पेरीमीटर निकालना है तो इसका फॉर्मूला होता है हमारा 4 इंटू साइड।
ठीक है। तो फोर इंटू साइड करेंगे तो हमारा ट्वेल्व सेंटीमीटर इसका पेरीमीटर आ जाएगा। अब देखते हैं ट्राइंगल का एरिया क्या होता है। तो ट्राइंगल की फिगर आपको यहाँ दिख रही होगी, ठीक है। यहाँ पर ये फोर जो है ये हमारा इसका बेस हो गया और ये थ्री जो है क्या है इसका परपेंडिकुलर हो गया, ठीक है, हाइट भी बोल सकते हैं उसे। तो यहाँ पर इसका जो एरिया का फॉर्मूला होता होता है one by two base into height, ठीक है। तो यहाँ पर बेस हमें दे रखा है फोर और हाइट दे रखी है थ्री, तो वैल्यू पुट करेंगे तो इसका जो आंसर आएगा सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर इस ट्राइंगल का एरिया हो जाएगा। ऐसी अगर पेरीमीटर निकालना है तो हमने पेरीमीटर पढ़ा है कि इसकी जो बाउंड्री होती है, ठीक है, उनका सम होता है। तो sum of the measure of three side, तीनों साइड का अगर सम कर देंगे तो हमारा ट्वेल्व सेंटीमीटर आ रहा है, तो इसका ये पेरीमीटर हो जाएगा, ठीक है। तो अब यहाँ पर हमें एक्स, यहाँ पर कुछ क्वेश्चन दिए हुए हैं सॉल्व करने के लिए, तो आइए स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन जो है इसमें बोला है find the area and perimeter of given figure. तो हमें यहाँ पर एक स्क्वायर की फिगर दे रखी है जिसकी साइड जो है फोर सेंटीमीटर है। तो इसका पेरीमीटर कैसे निकालेंगे? पेरीमीटर होता है फोर इंटू साइड। तो फोर को अगर मैं फोर से मल्टीप्लाई करूँ तो कितना आ जाएगा? यह आ जाएगा हमारा सिक्सटीन सेंटीमीटर। तो इसका जो आंसर आ गया पेरीमीटर का सिक्सटीन सेंटीमीटर। अब एरिया क्या होता है इसका? एरिया जो होता है वो होता है साइड इंटू साइड, ठीक है। तो साइड तो हमें फोर दे रखी है, तो फोर सेंटीमीटर को फोर सेंटीमीटर से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा सिक्सटीन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो फर्स्ट वाले का आंसर हमारा ये हो गया। अब देखते हैं रेक्टेंगल का एरिया। अब रेक्टेंगल हमें दे रखा है, इसकी जो लेंथ है वो थ्री सेंटीमीटर है और ब्रेथ जो है टू सेंटीमीटर है। तो इसका अगर मैं पेरीमीटर निकालूं तो वो होता है two into L plus B, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं इसका वैल्यू पुट करूँ, टू इंटू एल कितना है हमारे पास, थ्री है और बी हमारा टू है, तो ये हो जाएगा two into five equal to ten centimetre. तो ये तो हमारा पेरीमीटर हो जाएगा इसका, ठीक है। तो अब एरिया निकालते हैं। अब एरिया ऑफ रेक्टेंगल जो होता है वो होता है एल इंटू बी। तो थ्री को टू से मल्टीप्लाई करा तो सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर इसका एरिया आ जाएगा, ठीक है, रेक्टेंगल का। अब देखते हैं ट्राइंगल का। ट्राइंगल का पेरीमीटर क्या होता है, इसकी बाउंड्री का हम, ठीक है, तो five plus five plus six, तो कितना हो जाएगा, five plus five plus six equal to sixteen centimetre. तो पेरीमीटर तो सिक्सटीन हो गया। और एरिया का फॉर्मूला होता है हमारा इसका one by two into base into height. तो यहाँ पर जो बेस है वो दे रखा है सिक्स सेंटीमीटर, हाइट जो होगी वो होगी फोर सेंटीमीटर, ठीक है। तो इसको सॉल्व करेंगे तो थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व सेंटीमीटर स्क्वायर जो है इस ट्राइंगल का एरिया होगा, ठीक है। अब यहाँ पर नीचे हमें कुछ क्वेश्चन दे रखे हैं दो, इसको सॉल्व करते हैं।
तो सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड है, एक वर्गाकार पार्क का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसका परिमाप जो है 320 मीटर है। Find the area of a square park whose perimeter is 320 metre. ठीक है, तो एक यहाँ पर बोला है कि एक स्क्वायर पार्क है, ठीक है, तो इसकी सारी भुजा तो बराबर होती है, ठीक है, हमें ये पता है कि इसकी सारी भुजा क्या होती है, बराबर होती है। इसका हमें परिमाप दे रखा है, ठीक है, परिमाप जो दे रखा है वो दे रखा है 320 मीटर, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं पेरीमीटर। ठीक है, पेरीमीटर दे रखा है कितना, 320। अब हमें क्या बोला है, इसका एरिया निकालना है, क्षेत्रफल निकालना है। तो सबसे पहले हमें इसकी साइड निकालनी पड़ेगी। तो इसका जो फॉर्मूला होता है परिमाप का, वो होता है फोर इंटू भुजा या साइड, ठीक है, तो इस 320 हो गया, तो इसकी जो भुजा आएगी वो कितनी हो जाएगी, 320 बटे चार, इसको काटा तो हमारा आ गया 80 मीटर। ठीक है, इस स्क्वायर की सारी साइड कितनी आ गई, 80 मीटर की आ गई। अब इसका एरिया हम निकाल सकते हैं, ठीक है, तो इसका जो एरिया है, ठीक है, जिसको हम बोलते हैं क्षेत्रफल, वो कैसे निकलेगा, वो होता है हमारा साइड इंटू साइड, और हिंदी में क्या बोलते हैं, भुजा गुना भुजा। तो हमारा 80 को अगर मैं 80 से गुना करूँगा तो कितना आ जाएगा, ये आएगा 6400 मीटर स्क्वायर। ठीक है, तो ये इसका क्षेत्रफल हो जाएगा, एरिया हो जाएगा, तो जो हमसे पूछा गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला है, find the breadth of rectangular plot of a land if its area is 440 metre square and the length is 22 metre. तो इसमें बोला है कि आयताकार भूखंड की चौड़ाई ज्ञात करें यदि उसका क्षेत्रफल हमें दे रखा है और उसकी लंबाई 22 मीटर है तो, ठीक है। तो सबसे पहले एक रेक्टेंगुलर प्लॉट ड्रॉ कर लेते हैं। यहाँ पर ये एक रेक्टेंगुलर प्लॉट है और इसमें जो दे रखी है, इसकी लंबाई जो दे रखी है वो 22 मीटर है और चौड़ाई ब्रेथ हमें फाइंड करनी है, ठीक है। और इस क्वेश्चन में हमें एक और चीज़ दे रखी है, क्या बोला है कि इसका जो एरिया है वो है 440 मीटर, ठीक है। इसका जो एरिया है जिसको हम बोलते हैं क्षेत्रफल, ठीक है, क्षेत्रफल हमें दे रखा है कितना, 440 मीटर स्क्वायर। तो इसके लिए आपको एरिया का फॉर्मूला याद होना चाहिए, वो होता है लंबाई गुना चौड़ाई, एल इंटू बी। तो 440 हो गया और यहाँ पर हमें दे रखा है 22 मीटर लेंथ दे रखी है, ठीक है। तो बी निकाल लेते हैं, तो बी कैसे निकलेगा, 440 को 22 से हम क्या करेंगे, भाग कर देंगे, तो आ गया 20 मीटर, ठीक है। हमसे क्या पूछा है, ब्रेथ पूछी है, ठीक है, चौड़ाई, तो हमारा जो बी है वो आ गया 20 मीटर, ठीक है। तो ये थी हमारी आज की worksheet. उम्मीद है आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। Thank you.